दुर्ग रेल्वे स्टेशन में इन दिनों चोरी की घटनाओं से दूर दराज के बाद यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस मामले में जीआरपी और आरपीएफ सिर्फ खानापूर्ति कर औपचारिकता निभा रहे हैं।
दुर्ग रेलवे स्टेशन में पिछले कई दिनों से हो रही चोरी की घटना और दूर दराज से पहुँचे यात्रियों के साथ हुई घटना की जानकारी निकल के सामने आ रही थी कि कुछ अज्ञातों के द्वारा यात्रियों के पर सामान की चोरियाँ लगातार हो रही है। इस कड़ी में एक खास report तैयार की गई और देखा गया कि बाहर से आए हुए यात्रियों को रुकने की व्यवस्था ठीक से न होने के कारण यात्री प्लेटफॉर्म में ही सोया करते हैं और इसी का फायदा उठाकर चोर यात्रियों के बीच जाकर सो जाते हैं और मौका देखते ही यात्रियों के कीमती वस्तुओं को बीच से उठाकर रफू चक्कर हो जाते हैं, जिस पर ना तो किसी जीआरपी और आरपीएफ के सुरक्षा कर्मी की नजर पड़ती है। वहीं शेष सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार यह अज्ञात शातिर चोर लूट चोरी जैसी घटनाओं को अंजाम देने से पहले रेलवे स्टेशन में रोज का आना और रेकी कर अकेले बुजुर्ग यात्रियों को निशाना बनाकर घटना को अंजाम देते हैं। ये सभी घटनाएँ रात एक बजे से चार बजे के बीच होती है और कोई भी पुलिस बल वहां जांच भी नहीं करता। कहीं ना कहीं रेलवे पुलिस बल की अनदेखी के चलते आए दिन इस तरह की घटना घटित हो रही है। वहीं हाल में ही पिछले दिनों मिली जानकारी के अनुसार एक वृद्ध के पास रखे सामान को अज्ञात चोरों ने साफ कर दिया, जिसका सीसी फुटेज में आने के बाद भी आज तक उस आरोपी को जीआरपी और आरपीएफ ने नहीं पकड़ पाई, जिसके बाद उस बुजुर्ग की मदद स्थानीय ऑटो चालकों के द्वारा की गई। क्या इस तरह से लगातार हो रहे अपराध को रोकने दुर्ग रेलवे जीआरपी और आरपीएफ के पास कोई टीम है जो इन शातिर अज्ञात चोरों को पकड़कर इन पर नकेल कस सके और यात्रा कर रहे यात्रियों को सुरक्षित अपने मकाम तक पहुंचा सके? इस संबंध में हुई घटना की जानकारी भी दी।
चोरी चमारी की घटना आए दिन होते रहती है, लूट मार मार पीट के पैसा छीनना, ये सब दुर्घटना होते रहती है, जिससे हम इस चीज़ को देखते भी है, लेकिन कई लोगों के हाथ में सामान, छुरी वगैरह रहता है तो इसके वजह से हम भी नहीं बोल पाते कि अकेले रहते हैं। कभी बाई चांस रात में रुकना होता है हमारा तो अकेले नाइट में बोल नहीं सकते, दो चार लोग रहते हैं, उस वजह से हम बोल नहीं पाते। और बीच में अभी कुछ दिन पहले की घटना है कि एक आंटी अंकल थे, काफ़ी बुज़ुर्ग थे, वो स्टेशन पे बैले बैठे थे प्लेटफार्म में। उन आंटी ने किसी के ऊपर मतलब भरोसा करके चले गए, बेटा कि मेरा बैग देखना, मैं आपके अंकल को देख के आ रही हूँ। तो उनके बाहर आए तक वो जो था, सीसीटीवी कैमरा में देखा था फ़ोटोज़ मैंने और हमारे भाई ने भी देखे थे। तो बैग चोर लेके जा चुका था। उस बैग में रुपया वगैरह था काफ़ी और आंटी काफ़ी परेशान हुई, जिससे उनको कहीं मदद नहीं मिल पाई। पुलिस वालों के कहने भी गए थे, सिर्फ फुटेज दिखाए और कुछ मदद नहीं किए, जिसमें हम दोनों भाई ने मिल के मदद किए थे रात के करीबन ढाई तीन बजे तक। बहुत कोशिशों के बाद नहीं मिल पाया तो फिर हम भी अपने रास्ते चले गए और आंटी दूसरे दिन तक भी सुबह काफ़ी परेशान थी।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.